हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ Spicy maggi की recipe शेयर करूंगी। Maggi हम सभी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और इसको कई तरीके से बना सकते हैं। आज मैं आपके साथ एकदम Simple तरीके से Maggi बनाना बताऊंगी, तो बिना किसी देरी के देखते हैं Maggi की ये रेसिपी। सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। यहाँ पर हम जो Maggi है बिना बॉयल किए हुए बनाएंगे। थोड़ा सा ये जीरा है, ये कटी हुई हरी मिर्च, ये कटी हुई प्याज। भून लेंगे सभी चीज़ों को। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस थोड़ा सा भूनेंगे। चलाते रहेंगे इसी तरीके से। ये देखिए प्याज भुन चुकी है। थोड़ा सा ये हल्दी पाउडर आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। थोड़ा सा ये लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ा सा गरम मसाला है। थोड़ा सा हम Spicy रख रहे हैं Maggi को, इसीलिए मैंने ये मसाले ऐड किए हैं। मसालों को भी प्याज के साथ में भून लेंगे। ये देखिए मसाले भुन चुके हैं। यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रखिए। अगर आप Maggi को ड्राई रखना चाहते हैं तो उस हिसाब से डालिए, और थोड़ा सा जूसी रखना चाहते हैं तो पानी उस हिसाब से डालिए। गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और पानी को इस तरीके से चला देंगे। जब पानी उबलने लगेगा थोड़ा सा ये नमक डालेंगे और इसको इस तरीके से चलाएंगे। पानी देखिए अच्छे से बॉयल होने लगा है। यहाँ पर जो Maggi का मसाला है उसको ऐड करेंगे और इसको अच्छे से पानी के साथ में मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से चलाते रहेंगे। ये देखिए पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। यहाँ पर जो Maggi के नूडल्स हैं वो मैं डाल दे रही हूँ। इनको अच्छे से डिप कर लेंगे पानी में। नूडल्स को इस तरीके से पलट लेंगे और इनको पकाएंगे। देखिए जो पानी की क्वांटिटी है आप अपने अकॉर्डिंग रखिए। यहाँ पर हम जो Maggi एकदम Simple तरीके से बना रहे हैं, आप चाहें तो और भी चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। एक बार आप लोग इसी तरीके से Maggi को बना के देखिए, बहुत अच्छी बनती है और बहुत जल्दी बन जाती है। विद इन 5 to 6 minute में आप इसको तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से Maggi को 2 से 3 मिनट तक पकाना है। ये देखिए जो Maggi है वो ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। इस पॉइंट पे यहाँ पर मैं 1 स्पून ये टमाटो सॉस ऐड करूँगी। हाफ स्पून ये चिली सॉस है। चिली सॉस आप अपने अकॉर्डिंग डालिए, जितना Spicy आप रखना चाहते हैं Maggi को। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सॉसेस को।
इस तरीके से चलाते रहेंगे। Maggi की कंसिस्टेंसी भी आप अपने अकॉर्डिंग रखिए। Maggi एकदम अच्छे से बन चुकी है। इसको इसी तरीके से चलाते रहेंगे। ये लेमन जूस है, हाफ लेमन लिया था मैंने, उसको स्क्वीज़ कर लिया था। थोड़ी सी ये कटी हुई धनिया, कटी हुई धनिया आप चाहे तो डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। बस इसका जो फ्लेवर है धनिया का वो बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने इसको ऐड किया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए Maggi एकदम बन के तैयार है। आप देख सकते हैं नूडल्स एकदम अलग अलग हैं, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है। इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इस Maggi को आप विद इन 5 मिनट में बहुत आसानी से बहुत थोड़े से ingredients में बना के किसी को भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही tasty और बहुत जल्दी बन जाती है। आप भी इस Simple and Spicy maggi की रेसिपी को बना के एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी ये Maggi की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। Thank you.